हेलो दोस्तो दिस इस कुल्दीप एंड यू आर वाचिंग स्टडी सेंटर स्टडी सेंटर के इस यूडूब चैनल पर मैं आपके साथ डिसकस करूंगा गोदन्या योजना इस योजना के थाथ 36 गड़ गौवर्मेंट ने पसु मालिकों से गोवर खरीदेगी और गोवर के बदले में उनको पैसे प्रोवाइट कराएगी तो देखते हैं यह कट आउट 36 गड़ गौवर्मेंट का है इसमें उसने बोलाए कि ऑन दा ओकेजन आप दा हरेली फेस्टिबल के ओकेजन पर हरेली फेस्टिबल वहां का एक लोकल फेस्टिबल है सो हरेली फेस्टिबल के उसने गोधन न्या योजना को लॉंच किया इस योजना के तहट वहां के फार्मर्स या एनिमल ओनर को या पसुपाला को एकोनोमिक वेफिन बेनेफिट प्रोवाइट कराएगी और न्यू इक्लॉमेंट जन्नेट करेगी तो देखते हैं इस लेक्षर में आज के इस लेक् अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल और प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर अप्डेट्स यह पिक्चर शतीसगड के सियं मिस्टर भूपेज बगेल के है यह और यह हरेली फेस्टिबल के दौरान गेडी रेस को इंजॉय करते हुए हैं इस गेड के इस गेडी रेस में बैंबु की स्टिक पर खड़े होकर चलते हैं तो आगे यह कटाउट न्यूज पर का इस न्यूज पर के कटाउट में गोधन न्याय योजना को लांच क्या और यह योजना च्छतीसगड में अपनी तरह की पहली योजना है तो गोदन निया योजना आखिरी एंट गोदन निया नियोजना है क्या 36 का चीफ मिनिस्टर बूपेज बगेल ने इस योजना को लाँच किया है on the occasion of हरेली फेस्टिबल as the हरेली फेस्टिबल associated with the agriculture environment because हरेली फेस्टिबल में farmers अपने ओजार जो की आने की equipment और स्पस्वों की पूजा करते है then this scheme aims to put money in the pocket of people living in the ruler areas and also solve the problem of state cattle इस scheme के तहित वहां की सरकार ruler area में रहने वाले लोगों को money provide करेगी जिसके बदले में वो उनसे गोबर या cow डंग खरीदेगी और इस scheme से वहां आपके आवरा घूमने आवले पस्वों की problem को भी solve करेगी under the godhan niyaya yojna 37 government purchase cow dung at the rate of 2 rupees per kg 2 rupees per kg के हिसाब से government farmers या animal owners से cow dung खरीदेगी this scheme will turn the cow dung into profitable economy profitable commodity इस scheme के बाद वहां पर या उस government या वहां 36 गार्न cow dung एक profitable commodity कहलाएगा या उसकी तरह use होगा so how will go the niyaya yojna help rural economy because actually this scheme will generate additional income and increase employment opportunity इस scheme के द्वारा additional income generate होगी और employment opportunity की संभावन और ज्यादा होगी so एक complete system इस यूजना को चलाने के लिए implement करने के लिए बनाये जाएगा also government will procure cow dung and prepare vermi compost in order to move towards the organic farming organic farming को और boost करने के लिए vermi compost के process को यूज किया जाएगा so इस process को यूज कमपोस बोलते हैं so वर्मी कमपोस भी sold by cooperative society also cooperative society के द्वारा भी वर्मी कमपोस को sold किया जाएगा गोधन न्याय यूजना wait sorry गोधन न्याय यूजना comes on the heels of his government राजीव गांधी किसान न्याय यूजना मई मा मैं एक और इसकी राजीव गांधी किसान न्याय यूजना लौच होई इस यूजना के तैत farmers को और ज़्यादा फसल उगानने के लिए encourage किया जाता था तदा उसके बाद उनको अच्छी price पर उस फसल को बेखने के लिए price दी जाती थी ये यूजना भी farmers के लिए और इससे पहले राजीव गांधी के सान यूजना भी farmers के लिए तो दोनों यूजना farmers के या ruler economy को boost करने के लिए है so both have same objective of infusing money in the ruler economy so आगे state government has taken step to strengthen the ruler economy by improving conservation of नर्वा ये नर्वा actually गोसला में यूज के जाने वाले dams या नाला होजन तो इंप्रूब ग्राउंड वर्टर वहां पर ग्राउंड वर्टर इंप्रूब करने के लिए गोसला में यूज करने वाले place यहां पर गायों को खाना दिया जाता है पाने दिया जाता है वहां के ground system होता है जिसको नर्वा बोलते हैं गर्वा देन गुर्वा देन बाड़ी इन सभी system ये सभी system गोसला में यूज के जाते हैं इस पिक्चर में आपको खिलर हो जाएगा कि इनको कैसे ये क्यास से है तो टैकल दा प्रॉब्लम स्टे आखी आवरा पच्छों की प्रॉब्लम को कैसे अर्वन एरिया में टैकल किया जाएगा इन फर्स्ट फेज काव दंग बिल भी प्रोक्यूर्ड पहले फेज में काव दंग या गोवर को 24 से 28 काव श्रय यानि गोशाला जो की रूर एरिया में तता 377 गोशाला जो की अर्वन एरिया में वहां से काव दंग को खरिदा जाएगा और in urban area scheme will be prevent movement और scheme के ताइप आवरा पसुओं की momentum को भी prevent किया जागा और इस scheme इंशोर एबिलोटी अफ हाई quality organic manure और इस scheme के ताइप high quality organic खाथ पर भी focus किया जागा फार्मस के लिए या फार्मर्स के लिए and also improve urban sanitation तो और सो इस skim के द्वारा urban sanitation पर भी ध्यान दे जाएगा और proper disposal किया जाएगा cattle के cattle के waste को cattle के waste को cut cattle will be tagged with the owner's name इस skim के तर cattle की garden पर owner का नाम पता तर एड़स लेगा जागा because आगे एक आगे सर्वे हुआ तो आगे सर्वे के दोरान इसमें अगर cattle भार पाए जाता है तो इससे cattle की owner cattle owner की accountability इंशोर की जाएगी so cow shed will be constructed in 11630 ग्राम पंचा है जो cow shed जो गोशाला 11630 ग्राम पंचा है तथा BCR village में construct के जाएगे in phased manner में so district collector को district collector direct to earmark land तो district collector गोशाला के लिए land को mark करेगा also district collector provide ensure training for self-help group self-help group के लिए district collector training provide कराएगा so with the implementation of this scheme government aim to boost rule economy इस scheme के द्वारा government rule economy को boost करेगा and also create employment opportunity और और गुर्वल एरियाज में employment opportunity को और ज़्यादा increase करेगे so proper disposal of waste product by cattle cattle के द्वारा जो किया जाने वाला waste को proper तरीके से disposal dispose किया जाएगा है और इसके साथ या इसके बाद city और roads proper तरीके से clean रहेंगे so इस यूजना को हरेली फेस्टिबल के दोरान या हरेली फेस्टिबल के ओकरिशन पर launch किया था so हरेली फेस्टिबल में हमारे syllabus के लिए important हो जाता है हरेली फेस्टिबल 36 गर्ड का एक local फेस्टिबल है जो की अग्रेडियन फेस्टिबल है of 36 गर्ड and observe in स्रावण मन्थ स्रावण माम है या स्रावण महीने के दोरान इस फेस्टिबल को celebrate किया जाता है यह festival farmers के दोरा celebrate किया जाता है और इस festival में farmers अपने औजार तता other livestock की फूजा करते हैं इस festival में bamboo की लकडियों के दोरा चला जाता है और इस चलने या इस movement को ही gary race बोलते हैं और इस gary race में बच्चों की भी participation होती है so आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगरे lecture में धन्यवाद